तो आज मैं बताने वाले हूं नॉर्मल डिलीवरी अगर आपकी होने वाली है आपके रिपोर्स सबकुछ अच्छे हैं जैसे कि आपके बेबे ने हैड डाउन कर लिया है किसी तरह के कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है डिलीवरी में तो नॉर्मल डिलीवरी के लिए जब आप अब जाते ही होता है शिर्फ सिर्फ और इक बात ख्याल रखना यह होता है है की उस तौड आपको कैसे पुश करना है पुश करने की टाइमिंग जो होना जाहिए पुश कर ते वक्तिन बातों का धीयान रखना चाय तो ओवरॉल हमारा सबसे में जो चीज़े व होग पुश और अगर आप उन प्रोसेस से ना गुजरो वही सबसे बढ़िया होता है तो अगर आप अच्छे से पुश करोगे, और टाइम पुश करोगे तो डिलीवरी और जादे इजी होगी, और जादा जल्दी होगी और टाइम, मतलब जादा आपको देर तक लेबर पेंट सफर नहीं करना पड़ेगा तो पुश करने के लिए आपको किन बातों का ध्यान रखना है जैसे कि सबसे पहले इनिशियल डेज में क्या होता है, जब लेबर पेंट स्टार्ट होता है इनिशियल टाइम में, उस वक्त आपको पुश करने की कोई ज़रूरत नहीं है जब आपका लेबर पेंट स्टार्ट हो रहा है अभी तो क्योंकि लेबर पेंट थोड़े समय के लिए होता है और थोड़े टाइम बाद वो आना शुरू करता है तो उस वक्त आपको पुश नहीं करना है जैसे जैसे दर्द शुरू हो गया आप डॉक्टर के पास चलेगे होस्पिटल चलेगे होस्पिटल जो है अभी मतलब वो आपको एक्जामिन करता है फिंगर टेस्ट के द्वारा तो फिर अभी बोल रहे हैं कि डिलीवरी में भी टाइम है लेकिन दर्द अगर आपका बढ़ना शुरू हो गया है दीरे दीरे बढ़ना शुरू हो गया है तो जब तक आपको नर्स खुद न बोले कि आप पुष करू तब तक आपको नहीं करना है क्यों कि क्या हुआ था मेरे टाइम में भी कि मैं अगर आपको बता हूं कि मैंने पुष करना पहले स्टाट कर दिया था जल्दे डिलीवरी होने के लिए तो डॉक्टर्स ने ये बोला कि इस वक्त अगर तुम अपना एनर्जी वेस्ट करोगी तो बाद में क्या होगा कि तुम पुछ नहीं कर पाओगी ठख जाओगे जिसके काई डिलीवरी में और ज्यादा लेट हो जाएगा तो इसलिए मैं बोल रही हूं कि आपक पुछ करने लगता है और ताइम जो गैपिंग होता है वो कम होते जाता है मतलब की बहुत कम टाइम के गैपिंग मैं आपको दर्द आ रहा है तो जब डिलीवरी होने वाला रहता है बिल्कुल लास्ट स्टेप में जब बिल्कुल बेबी का हैड मतलब पुरा नीचे की और जाता है तो आप अपने आप पुछ करने लगते हो बिना डॉक्टर के अडवाइस की हुए अपने आप आपको पुछ करने के एक्छा आने लगती है उस वक्त आपको पुछ करना है उस वक्त आपको पुछ करना है पुछ करते समय ये ध्यान रखना ये है आपको कि आपको जाता है और उस वक्त आपको पता नहीं चलता है बाद में आपको चीज का अनुभव होता है कि आपके लिप्स कट गये हैं या फिर आपने बहुत चीज पकड़ लिया अपने हातों से जिसके कारण आपके हाथ बाद में दर्द कर रहें तो इन सब बातों का ध्यान रखना औ बिल्कुल नीचे की तरफ दबाव डाला है इस तरीके से अगर आप चाहो तो कुछ पकड़ जैसे कि आप अपने जो बेड का रॉड वगरा होता है जो बिल्कुल जो सॉफ्ट चीजे हैं वही पकड़ना कुछ ऐसे चीजे नहीं पकड़ना जिससे की हातों में आपके छाल पर करना है सही तरीके से करना है उस वक्त पुछ नहीं करना है जिस वक्त जरूरत नहीं क्योंकि आप ठक जाओगे फिर बाद में आप डिलीविडी में फिर सपोर्ट ने कर पाओगे तो यह इन बातों का ध्यान जरूर रखें आई होप कि यह वीडियो आपको पसंद आई यह वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब और कमिन करते हैं धन्यवाद